नमस्कार। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। आज मैं ये राजस्थान का Jansarokarmanchtonk के पेज से लाइव आ रही हूँ। मैं प्रियंवदा काफ्ले काठमांडू नेपाल से हूँ। मैं आज आप लोगों को कुछ संस्कृत में, कुछ हिंदी में थोड़ा सा और नेपाली में ज़्यादा। मैं लिखती भी इसी प्रकार से हूँ और आ, सुनाती भी भी इसी प्रकार से हूँ। मैं खास करके छंद कविता लिखती हूँ, गज़ल भी कुछ लिखती हूँ, मुक्तक भी लिखती हूँ। मैं सर्वप्रथम आपको एक मुक्तकारी बहार में रचा गया नेपाली का गज़ल सुनाना चाहती हूँ। नेपाली भी हिंदी के समान ही है। हिंदी के जो भाषा है, संस्कृत से विकसित भाषा हिंदी है, उसी प्रकार नेपाली भाषा भी संस्कृत से ही विकसित भाषा है। आ, लेकिन क्या होता है कि जो कविता है, रचना है, सृजना है, जो स्रष्टा लिखता है, रचना करता है, उसको लेकर के मैं थोड़ा घबरा भी रही हूँ क्योंकि हिंदी ज़्यादा अच्छी आती नहीं मुझे। आ, और कई आप लोग नेपाली ज़्यादा समझते नहीं होंगे, इसलिए मैं हिंदी में इसका व्याख्या करने की प्रयास कर रही हूँ। कवि के गणना के प्रसंग में एक बात मैं बोलना चाहती हूँ। विश्व प्रसिद्ध महाकवि कालिदास जो संस्कृत के विद्वान कवि हैं, वो कहते हैं कि मंदः कवयस प्रार्थी गमिष्याम्युपहास्यतां प्रांशुलभ्ये फले लोभा दुद्वा हुरिव वामनः। मंदः कवि प्रार्थी, मैं कालिदास मंद बुद्धि का हूँ, कवि का यश चाहने वाला हूँ। मंदः कवि प्रार्थी गमिष्याम्युपहास्यता, मैं उपहास्यता में प्राप्त हो जाऊँगा क्या? जैसे कि आ, जो मंदः कवि प्रार्थी गमिष्याम्युपहास्यतां प्रांशुलभ्ये फले लोभात, लोभ से जो प्रांशुलभ्य मतलब है लंबा आदमी जो तोड़ सकता है, उस फल के लिए मैं बामन प्रयास कर रहा हूँ तो किस प्रकार का हास्यास्पद अवस्था हो जाएगी। इस प्रकार से मैं कविता लिखूँगा तो इसी प्रकार से हास्यास्पद तो नहीं हो जाएगा। महाकवि कालिदास बोल रहे हैं। हम लोगों की बात तो अलग है, इसीलिए मैं घबरा रही हूँ कि यहाँ पर कैसे सुनाऊं अपने अल्फाज, एकदम टूटे फूटे अल्फाज आप लोगों को कैसे सुनाऊं, कैसे आप लोग तक पहुंचाऊं, इसलिए। और कालिदास के विषय में कहा गया है कि पुरा कवीनां गणना प्रसंगे कनिष्ठिकाधिष्ठित कालिदासः अद्यापि तत्तुल्य कवेरभावात् अनामिका सार्थवती बभूव। पुरा कवीनां गणना प्रसंगे, बहुत पहले की बात है, कवियों का गणना का जो प्रसंग चल रहा था उसमें कनिष्ठिकाधिष्ठित काली, छोटी उंगली में कालिदास जी का नाम आ गया है। कनिष्ठिकाधिष्ठित कालिदास, छोटी उंगली में कालिदास जी का नाम लिया गया है। अद्यापि तत्तुल्य कवेर अभावात, आज भी कालिदास के बराबरी का कोई कवि न होने के कारण अनामिका सार्थवती बहु, दूसरी अंगुली का नाम अनामिका सार्थक हो रहा है, इस प्रकार से कहा गया था। आ, तो आ, हम लोग बहुत छोटे हैं, आ, फिर भी नेपाली में हमारे नेपाल के आ, महाकवि बोलते हैं कि के मण्डूक करा हुनु प्रकृतिमा पापीपना हुन्छ र। जैसे कि मंडूक का मतलब होता है भेका, मेढक बोलते हैं हिंदी में शायद, मुझे हिंदी का शब्द जल से जुबान पर आता नहीं है, इसलिए मैं संस्कृत का और नेपाली का सहारा ले लेकर आप लोगों को बता रही हूँ। मेढक भी आवाज करता है वर्षातों में। मेढक का आवाज नहीं करना चाहिए क्या? प्रकृति में मेढक भी होता है तो वो भी आवाज कर लेता है। इसीलिए छोटे-छोटे जो हम लोग जैसे हैं वो भी लिखते हैं, दो चार अल्फाज लिखते हैं, दो चार शब्द लिखते हैं, तो लिखना चाहिए, क्योंकि अपना जो क्षमता है उसी क्षमता के आधार पर हम लोगों को चलना चाहिए, निरंतर चलना चाहिए। जैसे कि गरुड़, पक्षीराज गरुड़ जिस प्रकार से उड़ सकता है और चींटी धीरे-धीरे चल सकती है, और चींटी भी ऊपर पहुंच सकती है यदि प्रयत्न निरंतर करती है तो। और गरुड़ पक्षीराज वो भी कहीं नहीं पहुंचता है जब कुछ नहीं करता है। तो इसलिए हम लोग धीरे-धीरे चलने की प्रयास कर रहे हैं। तो मैं आपको सुनाना चाहती हूँ नेपाली में।
सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। दिन्छु मतलब देती हूँ। सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। सबका नजर बचा के मैं देती हूँ। आप लोग समझ लीजिए, इसलिए मैं थोड़ा हिंदी में बता रही हूँ। सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु, खुसीका सबै पल सजाएर दिन्छु। सबैका नजर ती, सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। छ के के जरुरत कहाँ दिन्छु मैले, छ के के जरुरत कहाँ दिन्छु मैले। तिमी माग दिल यो पगालेर दिन्छु, तिमी माग दिल यो पगालेर दिन्छु। सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। गुलाबी गुलाबी छ संसार हेर्दा, गुलाबी गुलाबी छ संसार हेर्दा, म संसार छुट्टै बनाएर दिन्छु। सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। छ जाडो भएको शिशिरको कुराले, छ जाडो भएको शिशिरको कुराले, म वासन्त हावा चलाएर दिन्छु, म बासन्त हावा चलाएर दिन्छु। छ जाडो भएको शिशिरको कुराले, अभी शिशिर ऋतु का बात चल रहा है तो ठंड लग रहा है, मैं आपको वासंत हवा चला के देती हूँ। छ के के जरूरत कहाँ दिन्छु मैले, आपको क्या क्या जरूरत है वो सब मैं नहीं दे पाती हूँ। तिमी माग दिल यो पगालेर दिन्छु, आप मांग लीजिए मैं दिल पिघला कर देती हूँ। छुटेको छ माया भनी केही नसोच्नु, छुटेको छ माया भनी केही नसोच्नु, म मनभित्र माया सगालेर दिन्छु। माया का मतलब होता है प्यार, मैं प्यार देती हूँ हृदय से। छुटेको छ माया भनी केही नसोच्नु, प्यार नहीं मिल रहा है ऐसा मत सोचो। म मनभित्र माया सगालेर दिन्छु, मैं हृदय के अंदर प्यार को इकट्ठा करके देती हूँ।
संभाल कर।
सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु। कैसे देती हूँ? सबका नजर बचा के देती हूँ, कोई देख न ले इसलिए। सबैका नजर ती बचाएर दिन्छु, खुसीका सबै पल सजाएर दिन्छु। खुशी का सबै पल सजाएर दिन्छु, खुशियां सजा के देती हूँ। दूसरा सुनिए। अभागी रहेछन् सबै कर्म प्यारा, अभागी रहेछन् सबै कर्म प्यारा, म नाघेर आए अनेकौं तगारा। तगारा मतलब होता है कि आ, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको मुझे समझ नहीं आ रहा है, लेकिन आप ऐसा समझ समझ लीजिए किसी किसी छिकबार बोलते हैं ना, किसी अवरोध, अवरोधक द्वार पर जो वंश का, बांस का एक जो अवरोध खड़ा करने के लिए रखते हैं उसको तगारा बोलते हैं नेपाली में।
छिक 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 बार छिक बार। छिके जाने वाले बार को छिक बार।
अवरोध सब हटा के मैं आई हूँ। इसका मतलब अभागी रहे छन् सबै कर्म क्या, भाग्य में नहीं या नसीब में नहीं था, नसीब में बहुत दुख था, मैं सारी कष्ट को नाक कर आई हूँ। अभागी रहे छन् सबै कर्म प्यारा, मना घेर आए अनेकौं तगारा। भनौ के कहानीहरू छन् दुखेका, क्या क्या बताऊं, इतना दर्द है मेरे पास। म गन्दैछु आकाशमा ती सितारा। अभी मैं जो तारे हैं, सितारे हैं आकाश में, गगन पर, उसको मैं गिन रही हूँ। मरोएर मरो मरोएर हाँसे पुछे थ्यो नि आंसू। तुमने मेरा अश्रु को पोंछा, इसलिए मैं हंस रही हूँ, मुस्कुरा रही हूँ। मरोएर हाँसे पुछे थ्यो नि आंसू, नदी त्यो तरे दिल दिए थ्यो सहारा। तुम्ही ने दिल दिया मुझे सहारा, सहारे की तौर।
इसीलिए मैं नाघेर आए अनेकौं तगारा, इसलिए मैं सारी बाधाएँ को नाग कर आई हूँ। तिमी जन्मिएको म पल सम्झँदैछु, तिमी जन्मिएको म पल सम्झँदैछु, तिमीलाई पाई मिल्यो यो किनारा, तिमीलाई पाई मिल्यो यो किनारा। अभागी रहेछन् सबै कर्म प्यारा, म नाघेर आए अनेकौं तगारा। निदायौ मलाई अगालेर जहिले, निदायौ मलाई अगालेर जहिले, म आमा हुँदाको थियो गर्व सारा, म आमा हुँदाको थियो गर्व सारा। तुमने मेरे को गले लगाया और सो गए। उस वक्त मैं माँ थी, माँ थी, इसी बात पर मुझे गर्व था। तुम्हारे सहारे ही मैं सारी बाधा को नांग कर आई हूँ। एक माँ बोल रही हो, बेटे के लिए बोल रही है माँ। और आ, मैं क्या सुनाऊं आप लोगों को, आ, नेपाली समझने में कष्ट हो रहा है तो आप प्रतिक्रिया कर लीजिएगा, मैं उसको साथ साथ में हिंदी में बताने की भी कोशिश करूंगी। मुतकारी मुजाइफ बहर में मैं एक सुनाऊंगी, ये भी नेपाली में है। गजलमा बसेको छ दिलको अनौठो अनौठो कहानी, यसैमा रमाए। गजलमा बसेको छ, गजलमा बसेको छ दिलको अनौठो अनौठो कहानी, यसैमा रमाए। धन्यवाद, लेकिन अच्छा लग रहा है, ठीक है। तिमीले भनेका यिनै भाव जस्तै भएको छ बानी, यसैमा रमा, यसैमा रमाए मतलब इसी में मैं रमाए का हिंदी में क्या होता है, मैं रमण कर कर रही हूँ, रमण कर रही हूँ, अच्छा लग रहा है मुझे, इसी में खुश हो रही हूँ, इसका मतलब ऐसा होता है। यसैमा रमाए। गजलमा बसेको छ दिलको अनौठो अनौठो कहानी। गजल में ही दिल का अप्रतिम कहानी है, इसी में मैं खुश हो रही हूँ और तुम्हारी भाव जो है उसी को मैं अपनी बानी मतलब स्वभाव बना रही हूँ, इसी में मैं खुश हो रही हूँ। सुहायो गगनमा सुहायो गगनमा उदाएर तारा, म गन्दैछु आफ्नै उज्यालो भविष्य, तिमी आउनाले यसै फुल्छ मेरो गुलाबी जवानी, यसैमा रमाए। अभागीहरूको कहाँ बुद्धि फिर्ला, हिलामा असाध्यै गढेका गढै छन्। ओके जी, मीना जी जी आप हिंदी में बता दीजिए, ठीक है। अभागीहरूको कहाँ बुद्धि फिर्ला, हिलामा असाध्यै गढेका गढै छन्, पखालेर ल्याई म चाहन्छु तिनको सुखी जिन्दगानी, यसैमा रमाए। फुलाएर राखे बगैँचाहरूमा कुसुमका लहर ती अनेकौं प्रकार, नजरमा परेथ्यो अधरमा खुलेको छ मिठो बिहानी, यसैमा रमाए। नमिठा रहेनन् कुनै पल दुखेका। नमिठा मतलब नमीठा हिंदी में क्या बोलते हैं, जो अच्छा ना हो, ऐसा कुछ पल नहीं है, कोई पल ऐसा नहीं है जहां मिठास ना हो, कोई कष्ट का दर्द का पल नहीं है। नमिठा रहेनन् कुनै पल दुखेका, भयो दिव्य मन मुस्कुराएर हेऱ्यो। जब तुम मुस्कुराकर मुझे हेऱ्यो मतलब देखा तुमने, तो मिठास ही मिठास रहा, कहीं दर्द नहीं रहा, कहीं मिठास बिना का अवस्था नहीं रहा। अगालेर राख्यौ सबै दुःख हर्दै बनाएर रानी यसैमा रमाए। अगालेर राख्यो, तुमने गले लगा के रखा मुझे, बाहों में लेकर रखा, संपूर्ण दुख हरण करके रखा और रानी बना के रखा, इसी में मैं आनंदित हो गई हूँ, खुश हो गई हूँ। अगालेर राख्यौ सबै दुःख हर्दै बनाएर रानी यसैमा रमाए। अगालेर राख्यौ सबै दुःख हर्दै बनाएर रानी यसैमा रमाए। गजलमा बसेको छ दिलको अनौठो अनौठो कहानी यसैमा रमाए। तिमीले भनेका यिनै भाव जस्तै भएको छ बानी यसैमा रमाए। भएको छ बानी यसैमा रमाए। अब आपको थोड़ा कविता सुनाना चाहती हूँ। छंदोबद्ध कविता। हिंदी में है आप आप सबके लिए। घन श्याम मिले मधु श्याम मिले, घन श्याम मिले मधु श्याम मिले, मन मोह मिले जग मोह मिले, मन मोह मिले जग मोह मिले। जब जो न मिले दिल शून्य रहा, जब जो न मिले दिल शून्य रहा, दिल चोर मिले अनमोल मिले, दिल चोर मिले अनमोल मिले। पल पल रण पल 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 रण देख रही जग में, पल पल रण देख रही जग में, दिलदार मिले जग सार मिले, दिलदार मिले जग सार मिले। इस जीवन के गति दर्शक जो, इस जीवन के गति दर्शक जो, मन मंथक वो मन मीत मिले, मन मंथ का जो मन मीत मिले। सब संकट त्रास भरी दुनिया, सब संकट त्रास भरी दुनिया, बस एक वही मन प्रीत मिले, बस एक वही मन प्रीत मिले। दिल चोर मिले अनमोल मिले, दिल चोर मिले अनमोल मिले। हिंदी में थोड़ी मेरी व्याकरण आदि में गड़बड़ हो जाती है, अशुद्धियाँ हो सकती हैं, आप क्षमा करिएगा। मैंने एक हिंदी में शिखरिणी छंद में आ, कुछ पंक्ति लिखा था, तो मैं वो सुनाऊंगी। शिखरिणी छंद। नहीं आती हिंदी सरस कविता कैसन लिखूं, कभी सीखूं जानूं तब कुछ लिखूं आज न लिखूं। मिले अल्फाजी तो सरस कविता शीघ्र लिख ले, अभी रूठे होंगे तब तक मनाऊं रस लिए। कभी आती प्यारी प्रिय मिलन जैसे शिखरिणी, मुझे अच्छी प्यारी मधुर लगती शिखरिणी। इसी से सारी ये मधुर दिल की बात कर दूं, इसी में मेरी ये प्रणय युत आलाप भर दूं। अभी आजा मेरी बहुत रसवाली शिखरिणी, मुझे सारी बातें बहुत रस से है न कहनी। इसी वास्ते जल्दी सविनय पुकारा समझ लो, तू ही मेरी प्यारी मधुर रचना श्राव्य कर दो। अरे मीठी मीठी मधुमय सहेली शिखरिणी, मुझे प्यारी अच्छी सरसलय से मोहित करी, सदा होती सच्ची दिल दिल लुभाती शिखरिणी, जहाँ जाती आती हम सफर जैसी शिखरिणी, जहाँ जाती आती हम सफर जैसी शिखरिणी। नमस्कार। भूपेंद्र सिंह जी ने मधुर कंठ है आपका बोला है, बहुत बहुत आभार, नमन करती हूँ आप सभी को, नमन करती हूँ। सुंदर अभिव्यक्ति रीता कुमार, मीना के सिंह सुमधुर स्वर बोल रही हैं। आ, सुमधुर तो नहीं है, आप अच्छे से सुन रहे हैं इसलिए अच्छा लग रहा है। आ, अब एक पर्यावरण के विषय में थोड़ा सा। दिल में तरुरोपण शक्ति उगे, दिल में तरुरोपण शक्ति उगे, कर में तरु सिंचन शक्ति उगे, तरु वृंद खिले मकरंद मिले, तरु वृंद खिले मकरंद मिले, जल सुंदर शीतल छाव मिले, मनमोहक पुष्प सजावट ये, उसमें भंवरे मधुगुंज करे, मधुबाग लगे नवदीप जले, सब दीप लगे मधुगंध लिए, अब सांस लिए तरुरोपण, श्वास के लिए, अब श्वास लिए तरुरोपण ये, कर ले कर ले सब शीघ्र करे, कर ले कर ले सब शीघ्र करे। और गद्य में मुक्त छंद में भी मैंने दो चार लाइन लिख रखा है हिंदी में, तो सुनाना चाहती हूँ थोड़ा सा।
उसने कला बेची थी, ईमान नहीं बेचा था साहब। उसने कला बेची थी, ईमान नहीं बेचा था साहब। भीख में नहीं मिला, खूबियाँ कहीं बेचा था साहब। भीख में नहीं मिला, खूबियाँ कहीं बेचा था साहब। स्वाभिमान अस्तित्व और माँ को नहीं बेचते कभी। स्वाभिमान अस्तित्व और माँ को नहीं बेचते कभी। परमेश्वर ने जो क्षमता दिया था वही बेचा था साहब। परमेश्वर ने जो क्षमता दिया था वही बेचा था साहब। आज तो ईमान बिकता है गलियों में चाराने में। आज तो ईमान बिकता है गलियों में चाराने में। कुछ मजा नहीं बेईमानी का आमदनी से खाने में। कुछ मजा नहीं बेईमानी का आमदनी से खाने में। एक बिछड़ता है तो दूसरा मिल ही जाता है फिर। एक बिछड़ता है तो दूसरा मिल ही जाता है फिर। हमें खोना मत सच्चे तो नहीं मिलते ऐसे जमाने में। हमें खोना मत सच्चे तो नहीं मिलते ऐसे जमाने में। और एक, सत्य के डगर पे चलकर कभी मुड़ना नहीं सीखा। सत्य के डगर पे चलकर कभी मुड़ना नहीं सीखा। अय्यासी के वास्ते ईमान को बेचना नहीं सीखा। अय्यासी के वास्ते ईमान को बेचना नहीं सीखा। धमकाओ मत, धमकाओ मत चाँद की रोशनी में हमें देख लो। निशा का कुसुम हूँ अंधेरे में मुरझाना नहीं सीखा। निशा का कुसुम हूँ अंधेरे में मुरझाना नहीं सीखा। अब एक दिल्ली के मेट्रो से संबंधित है। हमारे नेपाल में तो ट्रेन होती नहीं, मेट्रो भी नहीं है, तो समझ लीजिए ये दिल्ली के मेट्रो मेट्रो से घर लौटती लड़कियाँ क्या सोचती है, इस विषय में थोड़ा सा लिखा था मैंने। ये मुक्त छंद में है, गद्य में, आ, बहुत कम है। मेट्रो से घर लौटती लड़कियाँ सोचती है, मेट्रो से घर लौटती लड़कियाँ सोचती है ऑफिस की बातें, कहती नहीं किसी से, कहती नहीं किसी से, निगाहों से की हुई बातें, होठों पे ना आई हुई बातें, अकेली अकेली मुस्कुराती है। मेट्रो से घर लौटती हुई लड़कियाँ, थकान पास आना चाहे तो भी नहीं आ सकता। हृदय का गदगद भाव, चेहरों में खुशियों का गुलाब, उसे आने नहीं देते पास। भीड़ में भी किसी एक का एहसास करती है मेट्रो से घर लौटती लड़कियाँ।
अब मैं नेपाली का भी कविता सुनाना चाहती हूँ। एक गुरु वंदना शीर्षक में अनुष्टुप छंद में है। संसार भरका सच्चा ज्ञानका ज्योति हुन् गुरु, जसले जन्मको सार बुझाउन गरे सुरु। गुरुकै स्नेहले आज मन सद्भावपूर्ण छ, मानवी जन्मको बोध गुरुबाटै मिल्यो सब। अज्ञान रातमा ज्ञान दीपयुक्ता थिए गुरु। धमिलो दृश्य चाँडै नै चम्किलो बन्दथ्यो अरू। गुरुका साथमा रात दिन जस्तै उजालिने, सामिप्य गुरुको पाए जुनेली रात भइदिने। ज्ञानले त सधैँ अग्ला धैर्यले छन् हिमालय, समुद्र जस्तै गम्भीर शान्तिले छन् शिवालय। ज्ञानका ज्योतिले विश्व भयो सुन्दर सुन्दर, पर्दैन गुरुको दृष्टि जहाँ त्यो हुन्न सुन्दर। पिता हुन् गुरु माता हुन्, पिता हुन् गुरु माता हुन्, जन्म जन्म गराउने, कर्ता हुन् लोकका भर्ता, ब्रह्म साक्षात् गराउने। अवतार लिए हाम्रो साँच्चै कल्याण गरेन पो, ज्ञानको ज्योति जो बाले हाम्रो उद्धार गरेन पो। ममा मति दिने मेरा गुरु आदरणीय छन्, ममा गति दिने मेरा गुरु ये वन्दनीय छन्। परम्परा चल्यो ठुलो ऋषिको गुरुबाट नै, आयो यो अहिलेसम्म ज्ञान गङ्गा बहाउँदै। साक्षात्कार गरी ज्ञान गुरुले यो दिए जुन, सकिन्न तिर्न कहिल्यै गुरुको त्यो ठुलो गुण। हजारौं शिष्य शिष्याले गर्दछन् गुरु वन्दना, सकिन्न महिमा गान गुरुको गरेन शब्दमा।
सकिन्न महिमा गान गुरु को गर्न शब्दमा। शब्द से गुरु का महिमा गान नहीं कर सकते हैं। सकिन्न महिमा गान गुरुको गर्न शब्दमा, गर्छ नम्र हुँदै सारै मन्नले गुरु वन्दना, हाम्रा कर्म सबै हो श्रद्धाले गुरु वन्दना। जो जो हम करते हैं वो सब गुरु वंदना हो जाए। आप लोगों को कष्ट हो रहा है तो बता दीजिए। अब एक आमा कविता सुनाना चाहती हूँ। आमा मतलब माँ, माँ के बारे में मैंने लिखा था। ये शार्दुल विक्रीडित छंद में है। आमा। आमा यो जगमा अनन्त सुखकी भण्डार हौ स्नेहकी, आफ्नो कोख चिरेर यो जगतमा स्रष्टा बन्यौ प्रेमकी। आमाको ममता अनन्त छ र पो संसार आकर्षका, बन्ने हो नभए हुँदैन जगमा वात्सल्यको वर्षण। आमा हुन् जगमा हराभर गरी संसार दर्शाउने, को होला उनको अनन्त युगको कर्तव्य दर्शाउने। आमा छन् र छ यो जुनी हर घडी उत्साहले उज्ज्वला, आमा नै नभए कहाँ जगत यो बन्थ्यो सुखी पल पल। यो सारा दुनियाँ रचाउन यहाँ आमाहरू सक्षम, आमाको छ अनन्त शक्ति जगमा आमा बिना के छ र। आमाकै गर भक्ति हे जनहरू हुन्ती कलाकार पो, उनको दिव्य कला फुटेर त सबै संसार संसार भो। माँ का ही दिव्य कला विस्फोट होकर ये संसार की संरचना हुआ है। ऐसा इस कविता का भाव अभी पंक्ति में मैंने जो वाचन किया इस प्रकार से आप समझ लीजिए। आमा सिर्जना गर्दछिन् सब कुरा सतपुत्रको चाहले, आमाको अनुहार त्यो नभर है रेखा दुराचारले।
आमाको मन हाँस्नु पर्छ म बरु रोएर के हुन्छ र। माँ को मुस्कुराना चाहिए, मैं रोऊं तो कोई बात नहीं। आमाको मन हाँस्नु पर्छ म बरु रोएर के हुन्छ र। आमाको शिर उच्च राख्न नसके बाँचेर के हुन्छ र। माया हुन् मनकी अनन्त गुणकी खानी बडा भावकी। आशा हुन् मनकी विशाल भवकी आधार हुन् जीवकी। शोभा हुन् गृहकी प्रकाश छरनी हुन् दीप संसारकी। आमा नाम सधैँ सधैँ प्रिय हुने सञ्जीवनी रोगकी। आमाको ममता भुलेर दुनियाँ अन्तै रमाए पनि सम्झिन्छन् बिचरा परिश्रम गरी अन्तै सजाए पनि। के मिल्ला र पराईका घर पसी आत्मीयता भावना। आमाको अनुभूतिको प्रणयको सामिप्यको चाहना। आमाको ऋण तिर्न यो जगतमा के को सकिन्थ्यो वर। आमाको दुःख आँसु पुछ्न कहिले कसले सकेको छ र। माँ का ऋण कोई नहीं चुका सकता है। आमाले नदिने कुनै सुख यहाँ सन्तानलाई छ र। यो आफ्नो सुख दुःखको नवजुनी आमा नभई मिल्छ र। आमाको तन लुच्न खोज्दछ भने सत्पुत्रले लड्नु है। आमाको मन भाड्न खोज्दछ भने सतचेतना भर्नु है। लुट्ने गाथा सताउने खुदिरने ती शत्रु चिन्ने गर। छिर्ने आँट कतै नहोस् मनमा हुङ्कार गर्दै गर। आमाको अनुहारमा मधुरता छाओस् सदा सर्वदा। सेवाले तन चम्किलो भइरहोस् स्वातन्त्र्य बाँचोस् सदा। जो सिंहासनमा बसी हुकुमती दिन्थिन् बचाऊ सदा। त्यो आदेश दिने स्वतन्त्र रहने आमा रहून् सर्वदा।
आमा सुन्दर सृष्टिले जगतमा कल्पन्त टिक्छिन् रे जहिलेसम्म रहन्छ सूर्य नभमा वात्सल्य पोख्छिन् अरे। यो धरती जबसम्म टिक्छ मनले आनन्द घोल्छिन् अरे। हाम्रा ती हिमशैल साथ रहँदा अस्तित्व बाँच्छिन् अरे। नेपाल में जो हिम श्रृंखला है उत्तर दिशा में सर्वोच्च शिखर सगरमाथा एवरेस्ट भी है, नेपाल में ही है। उनके साथ साथ माँ का भी अस्तित्व निरंतर शाश्वत रहता है। इसका भाव इस प्रकार था। आ, एक कृष्ण प्रेम में मैं थोड़ा सुनाना चाहूँगी। एक कृष्ण प्रेम पृथ्वी छंद में विरचित है। न बोल मन भटकने वचन वाण तीखो गरी। न बोला, मत बोलो, मन भटकने, आ, दिल में चोट पहुँचने वाला वचन वाण, बहुत तीखा तीखा वचन वाण मत बोलना। न बोल मन भटकने वचन वाण तीखो गरी सधैँ भरन बातमा सरस प्रेम मिठो गरी। भूपेंद्र सिंह जी ने पवित्रता का वातावरण निर्मित हो गया लिखा है, नमन करती हूँ। मीना के सिंह बहुत खूब सूरत माँ पर कविता जी नमस नमस्कार। माँ के लिए सबका सिर झुकता ही है। आ, मैं अभी कृष्ण प्रेम में आ गई हूँ। ये पृथ्वी छंद में है, सत्रह अक्षर। न बोल मन भटकने वचन बाण तीखो गरी सधैँ भरन बातमा सरस प्रेम मिठो गरी। अनित्य दुनिया छ यो स्मरण भइरहने भइरहोस्। ये दुनिया अनित्य है, ये स्मरण सदा ही रहना चाहिए। अनित्य दुनिया छ यो स्मरण भइरहने भइरहोस्। नबिर्स मन यो सधैँ मधुर कृष्णमा गइरहोस्। हाँ, नबिर्स मन यो सधैँ मधुर कृष्णमा गइरहोस्। कृष्ण जी पर ही, भगवान कृष्ण पर ही मन जाना चाहिए। ये अनित्य दुनिया में आ, कुछ नहीं है। दुनिया अनित्य है इसलिए नित्य शाश्वत ईश्वर के प्रति हृदय लगना चाहिए। आ, इसका भाव इस प्रकार से है। अनेक जगह छन् यहाँ रमण गर्न वृन्दावन विशेष अति नै छ यो प्रणय गर्न प्यारो वन। छिटो पद चलाउँदा असुर मुक्त बन्दै रहोस् अशेष मधुखेलले अवनि तीर्थ बन्दै रहोस्। सबैसित बसेर यी मधुर बाँसुरी फुक्दछन् मिलेर नवगोपिकासित त रासमा झुम्दछन्। हरेर सबको सधैँ हृदयभित्र पस्ने बुझ तरेर नि दुःख यो परम सत्यमा पुग्नु छ। प्रभात छ सुरम्य यो मन प्रसन्न पारौँ सभा। उठी जगतनाथको चरण भक्ति गर्छौ अब। उनै शरणनाथ हुन् मन उतै गरौँ अर्पण। रहन्न मलिनोपन चरण स्पर्श हो दर्पण। अगम्य छ कठोर धाम पद प्रेमले पाइयोस्। सदैव मन शुद्ध यो परम प्रेमिका जानियोस्। विचार छ सधैँ बसुन् हृदयभित्र प्रेमी भई। अनन्त दिनसम्म यो तरल भावनामा मिली। नमार प्रिय प्रेमको मधुर भावना साचा है। नसोध कति के थियो प्रणयभित्रको चाह है। नभन्न सकिने नपोख्न सकिने छ लज्जा हुँदा नहेर मनभित्रका सरस प्रेमीला छन् कुरा। छँदैछ सुरिलो अहो ध्वनि त कृष्णको बाँसुरी रहन्न अब भक्तमा अबुझ भावना आसुरी। हरेक तपशुद्धतासित भएर आधार छ हुँदैन राति दुःखको समय छैन हो अमृत। तिमीसित सधैँ छ यो प्रणय प्रेम सद्भावना। तिमीसित सधैँ छ यो प्रणय प्रेम सद्भावना। पुकार मन गर्छ यो शरणको छ झन् चाहना। सधैँ अब दया गर्यौ यदि भने म तिम्रै भए। अवश्य भव दुःख यो सहज पार तर्ने भए। अवश्य भव दुःख यो सहज पार तर्ने भए। पंचचामर छंद में एक नित्य वैभव शीर्षक में मैं सुनाना चाहूँगी। नित्य वैभव। कपाल यो जरा भयो र दाँतमा जराबर। कपाल यो कपाल यो जरा भयो र दाँतमा जराबर। जी जी समझ में आ जाएगा क्योंकि शब्द एक ही है हिंदी और नेपाली का क्रियापद में थोड़ा अंतर होता है। आ, सुनते रहेंगे तो सब समझ में आ जाएगा सुनते रहेंगे तो सब समझ में आ जाएगा। आ, कृष्ण प्रेम था आ, जो मैंने पृथ्वी छंद में सुनाया था। अब मैं सुना रही हूँ नित्य वैभव शीर्षक का पंचचामर छंद में। पंचचामर छंद में एक गज़ल भी लिखा जाता है। आ, एक कविता है। कपाल यो जरा भयो र दाँतमा जरा जरा का मतलब है बुढ़ापा। कपाल मतलब है केस। केस में भी बुढ़ापा आ गया है और दांतों में भी बुढ़ापा आ गया है। कपाल यो जरा भयो र दाँतमा जरा बर बेचारा त्वचा जरा जरा भयो प्रभावको छ के भर। सोनाम धन्य धन्य छन् गुलाब बागमा तर वसन्त सन्त भइदियो भएन राग भो पर। वसन्त सन्त भइदियो भएन राग भो पर। म भित्र भावना जरा छ छैन रागको घर। कता कता झै बिझाउने छ सम्झना सर। अठोट गर्छु भन्छु आत्मामा रमाउला तर।
अनेक बाहिरी तनावले बिथोल्छु भन्छ र रहेछ यो सबै अनित्य नित्यता त के छ र? भएछ भेट एकदा र सम्झियौ निरन्तर। फुटेर जान्छ बिन्दु त्यो हुँदैन साथको भर। विशेष ज्ञान गर्नुपर्छ हुन्छ ईशको भर। भर मतलब भरोसा, केवल ईश्वर का भरोसा है और अनित्य वस्तु का भरोसा कुछ नहीं है। अनेक रागति विचारमा नहुने गर, विशाल साफ ताल हो म भित्रको मिठो मन। बिथोल्न खोज्दछन् भनेर बिथोल्न खोज्दछन् भने डुबेर मर्दछन् सब। म ब्रह्ममा पुगेर रम्छु त्यो छ नित्य वैभव। केवल ब्रह्म ही नित्य है, वहीं पहुंचकर मैं खुश हो जाऊंगी। म ब्रह्ममा पुगेर रम्छु त्यो छ नित्य वैभव। नित्य वैभव ब्रह्ममा, परब्रह्म में, ईश्वर में भी है और दुनिया में नहीं है। आ, मुझे क्या है कि कविता में तो रुचि है ही, और प्रकृति में, पर्यावरण में भी बेहद रुचि है मेरा। और मैंने जो जैविक खेती होना चाहिए पर्यावरण बचाने के लिए, स्वास्थ्य बचाने के लिए, जो आ, क्या बोलते हैं, जैविक खेती, जो विषमुक्त खेती होना चाहिए, इस विषय में मैंने थोड़ा लिखा था, मैं वो सुनाना चाहती हूँ। अब तो यूरिया आदि विविध प्रकार के मल के कारण जो हमारा जमीन है वो विषयुक्त हो रहा है। इस विषय में मैंने थोड़ा लिखा था, उसको मैं सुनाना चाहूंगी। ये अनुष्टुप छंद में है। यूरिया छर्न थालेछौ रुख काट्यौ अधर्मले। अब क्या बोलते हैं कि वो पेड़ इसलिए काट रहे हैं हम लोग, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, गंदा करते हैं जमीन को, ऐसा बोलते हैं लोग। आ, आप ही सोचिए इसका क्या अर्थ निकलेगा। आ, पेड़ वातावरण को साफ करता है, वृक्ष वातावरण को साफ करता है। आ, ये समझ में नहीं आता है। गांव के लोग अब क्या कर रहे हैं, पेड़ काट रहे हैं। आ, और साफ कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, ऐसे बोल रहे हैं। अब आप ही सोच लीजिए उनके दिमाग कैसा हो गया है। आज का शिक्षा क्या कर रहा है, शिक्षा का प्रभाव कैसा है। यूरिया छर्न थालेछौ रुख काट्यौ अधर्मले। अधर्म होता है, वृक्ष काटना अधर्म माना जाता है। यस्तै गरी मरे सारा गड्यौला ती कुकर्मले। गडौला मतलब केचुआ, केचुआ बोलते हैं ना, त्यो वो जमीन में होने वाले जो मिट्टी को नरम करता है उसको हिंदी में केचुआ बोलते हैं, ऐसा मुझे लगता है, नेपाली में गंडोला बोलते हैं। यूरिया छर्न थालेछौ रुख काट्यौ अधर्मले, यस्तै गरी मरे सारा गड्यौला ती कुकर्मले। माटो सारो भयो हेर पानी खोलातिरै गयो, जलको स्तर घट्नाले बाढी रूप लिइरह्यो। सारा गाम बगेर हाम्रो देश डुबिरह्यो, आत्ति कृष्ण भन्दैछन् गोभक्ति रिक्त भइरह्यो। पाही आपत यो सारै कृष्ण कृष्ण भने पनि, गरेका कर्मले कहिल्यै छाड्दैनन् हा मरे पनि। कृष्ण ग्वाला थिए हेर गाई पाल्थे चराउँदै, हाल्थे गोबर बारीमा माटो मृदु बनाउँदै। जो गोबर है उसको डालने से मिट्टी नरम होती है। कृष्ण यही करते थे। अभी कृष्ण कृष्ण करते हैं, कृष्ण जन्माष्टमी मनाते हैं, लेकिन गाय रखते नहीं घर पर। गड्यौलाले दुलो पार्थे पानी भित्र छिराउन, खान्थे गोबर खानामा मित्रता कहलाउन। गाई फाल्यौ चाहिएन लियौ कुकुर साथमा। कुत्ता लेते हैं, गाय को तो हटा दिया। रोगले घर गर्दैछन् हेर सर्वत्र गाथमा। इसलिए गाथ मतलब शरीर में, देह में रोग ही रोग है। पानी पानी भयो अहिले लाग्छ संसार सागर। बरसात में हर जगह बाढ़ आती है। ग्वाला हुन् कृष्ण बिर्से झैँ रित्तै पुच्छन् कठै बर। कृष्ण कृष्ण भन्यौ आज गोमाता किन बिर्सियौ। उनैको चाहिने हो है आशिष किन बिच्कियौ। कृष्ण का आशीर्वाद तो गोपालन में ही था। अभी गोपालन छोड़ दिया तो सब कुछ हट गया है। एक चुम्बन शीर्षक का भी मैंने कविता लिखा था, वो मैं सुनाना चाहूँगी। उससे पहले मैं एक संस्कृत में संस्कृत में भी एक कविता सुनाऊँगी। नेपाल भूमिं शिरसा नमामि। नेपाल भूमिं शिरसा नमामि, तपोवनं साधुनिवासभूमिं महार्घरत्नैः परिपूर्णभूमिं सतीभिराच्छादितपुण्यभूमिं नेपालभूमिं शिरसा नमामि। नेपाल भूमि को नमन करती हूँ और भारतवर्ष को भी नमन करती हूँ, आप सभी को नमन करती हूँ। आप लोगों ने अच्छा सुना और मेरे उत्साहवर्धन के लिए बहुत सारे अच्छे कमेंट भी किया, टिप्पणी भी किया आप लोगों ने। बहुत बहुत आभार। जो ये जन सरोकार मंच है, जिसकी तरफ से मुझे यहाँ पर अपनी कविता रचना और विचार प्रस्तुत करने के लिए अवसर दिया आप लोगों ने, आप सभी को आभार प्रकट करती हूँ, धन्यवाद बोलती हूँ। धन्यवाद, नमन और विदा लेती हूँ। नमस्कार।